बेमितरा जिले में बोर्सी के बारूत फैक्टरी में आग लग गई, आग जन्नी से बड़ा धमाका हुआ और आट-दस लोग मारे गए, वही करीब दस-बारा लोग घायल भी बताये गए हैं, घटना बेरला प्लॉक के ग्राम पिर्दा की है, पिर्दा सित बारूत फैक्टर के अंदर 20 फिट गहरा घटा हो गया, बलास्ट में करीब दस-बारा लोग घायल भी हो गये हैं, बलास्ट में मारे गए लोगों के शव मलबे में दब गये हैं, धमाके का असर फैक्टरी के कई किलोमीटर तक महसूस रहा, बारूत फैक्टरी बलास्ट की घटना पर डिप् इसपोर्ट की घटना पर बेमेतरा एसपी रामपुष्ण साहू ने कहा कि जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँच गई थी, इस्तिती नियंतरन में हैं, पांच-छे घायलों को अस्पताल भीजा गया है, घटना की जाच की जाएगी इसपोर्ट हुआ है, जिसमें विस्पोर्ट हुआ है, बेरला थाना के अंतरगत पिरदा और गाउं है, तो अभी कुछ इस्पिस्तिती इस्पस्ट नहीं है, और जाच चल रही है, एस्पी वहाँ पर मौके पर खड़े हैं, और बाद भी होई है उनसे, अभी और इस्तिती कम हो वही ठीक है, अभी जाच हो रही है, प्रशहरसन के सारे लोग वहाँ उपसे थे और जाच पता चल जाने पर फिर और आपको सुचना करते हैं, आई इसमें जैसे जानकारी मिली, नौबजे के आसपास हमको जानकारी मिली थी, कि यहां पर ऐसी घटना की सुचना कर दो करते हैं, आभी तक जो है, पाच-छे लोगों की अम उन बताई गही है, कि वो उनको उनको भीजा गया करके बागी डीटेल नी जा रही है, और जो इस्पोर्ट है, वो चुकि वहाँ पर इस्पोर्ट हुआ है, तो उसके संभद में जो है, अंदर जब आजाईगी त इसका पूल रहे हैं तो बोलता है कि चूब की फैक्ट्री है है और निशन देख खतरना किस्तिति तो इसलिए लोहों से अपिल की जा रहे हैं लोग जो है दूर है जिससे जो घटना हासा हुआ है वो तो बहुत ही जो है गंबिर है साथी और किसी वी तरीके से कोई नुक्सान देख अपिल की जा रहे हैं कि आगे जो है सेम रखें साथी जो है लोगों को कॉपरेट करें